राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन में विवाद बढ़ता जा रहा है। प्रदेश की बीजेपी सरकार ने राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन को भंग कर एडहॉक कमेटी का गठन किया गया था। अब एडहॉक कमेटी ने आरसीए द्वारा जयपुर के चोप गांव में बनाए जा रहे क्रिकेट स्टेडियम में अनियमितता और लापरवाही का आरोप लगाया है। सरकार से इस निर्माण और अनियमितताओं की जांच की सिफारिश की है। वहीं पूर्व सचिव भवानी सामोता द्वारा बिना मीटिंग के 17 नए जिलों संघों को दी गई मान्यता को रद्द करने का फैसला किया है। आरसीए एडहॉक कमेटी संयोजक जयदीप बिहाणी ने बताया, पिछले दिनों एडहॉक कमेटी सदस्यों ने जयपुर के चौक में बन रहे आरसीए के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का दौरा का निर्माण कार्यों का निरीक्षण किया गया था। इस दौरान एडहॉक कमेटी को स्टेडियम के निर्माण की गुणवत्ता में गंभीर अनियमितता और लापरवाही मिली थी। ऐसे में अब एडहॉक कमेटी ने बैठक कर राज्य सरकार को चौप में बन रहे आरसीए के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की जांच के लिए सिफारिश लेटर लिखा है। इसके साथ ही आरसीए के पूर्व सचिव भवानी सामोता द्वारा नियमों के विपरीत जाकर 17 नए जिला क्रिकेट संघों को मान्यता को रद्द करने का फैसला भी ले लिया गया है। दरअसल राजस्थान सरकार द्वारा बनाई गई एडहॉक कमेटी ने क्रिकेट स्टेडियम का निरीक्षण किया था, जो कि दिल्ली रोड पर बन रहा है। क्रिकेट स्टेडियम के निरीक्षण करने के बाद बहुत सारी अनियमितताएं मिली। स्टेडियम निर्माण की क्वालिटी और निर्माण के लिए उपयोग में काम लिए जा रहे प्रोडक्ट की रेट में काफी अनियमितताएं और धांधली मिली थी। जब कमेटी के सदस्यों ने इसको लेकर वहां मौजूद कर्मचारियों से जवाब जानना चाहा तो कोई सही जवाब नहीं मिला। इसके बाद अब कमेटी ने सरकार को इस पूरे मामले की जांच करने के लिए एक लेटर लिखा है। इसके साथ ही एडहॉक कमेटी की बैठक में क्रिकेट ऑपरेशन कमेटी के प्रस्ताव को सर्वसम्मति से पारित किया गया है, जिसके तहत प्रदेश भर में 17 मई से समर कैंप लगाने का फैसला किया है, जो पहले 1 मई से आयोजित होने वाले थे, लेकिन स्कूलों में गर्मियों की छुट्टी देरी से होने के बाद समर कैंप को 17 मई से शुरू करने का फैसला किया गया है। इसके साथ ही राज्य स्तरीय अंडर 16 क्रिकेट प्रतियोगिता और राज्य स्तरीय सीनियर काल्विन सील्ड प्रतियोगिता जो 20 मई से शुरू होने वाली थी, उसे अब जून महीने में आयोजित करने का फैसला किया है। बता दें कि आरसीए एडहॉक कमेटी की बैठक संयोजक और विधायक जयदीप बिहाणी की अध्यक्षता में आयोजित हुई। इसमें एडहॉक कमेटी के सदस्य पवन गोयल, रतन सिंह, धर्मवीर सिंह शेखावत और हरीश सिंह मौजूद रहे, जबकि चिकित्सा मंत्री गजेंद्र सिंह के बेटे और एडहॉक कमेटी के सदस्य धनंजय सिंह खींवसर शामिल नहीं हुए।